असलाम अलेकुम कैसे आप सब उमीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन शेयर करूँगा रिगार्डिंग कश्मीर युनिवरसिटी पीजी एंटरंस सेशन 2023 एक्जामनेशन सेंटर्स एक्जामनेशन सेंटर्स इस साल कहां पे होंगे और कितने सेशन में एक्जामनेशन होगा आपके एंटरंस के हवाले से और यहाँ पे जो entrance के हवाले से timing रहता है वो कब से जो है start होता है तो क्योंकि यह जो doubt से बहुत सारे students के मन में है तो आज जो doubt से यह clear करूँगा मैं यहाँ पे एक और question है students का कि इस साल पिछले साल के मुकाबले पहले ही क्यों entrance होगा तो अगर हम previous year की बात करेंगे previous year अगर आप यहाँ पे previous year dead sheet टेखेंगे तो 22 जून से previous year entrance से टाउट हुआ था और इस साल जो है मेह से ही chances है कि first week of मेह से ही entrance से टाउट होगा उसके हवाले से हम अलग वीडियो में update देंगे कि कब जो है dead sheet issue होगी उसके हवाले से confirmation के बाद जो भी हमें reply वहाँ से मिलेगा कि कब dead sheet release होगी वो हम next वीडियो में आपके साथ share करेंगे previous year 22 जून को यहाँ पे entrance से टाउट हुआ था बट इस साल मे में ही जो है entrance से टाउट होगा तो क्या reasons है क्यों इस साल previous year के मकाबले एक महीना तेड़ महीने पहले ही entrance से टाउट होगा तो इसके पीछे जो reason है 22 जून को यहाँ पे previous year entrance कंड़क्ट हुआ था फिर जो है जुलई में जो है इसके हवाले से selection lists आए तो इसके हवाले से फिर बहुत सारे selection lists आते हैं फिर financial cities के हवाले से registration process तो यह एक लंबा process है तो इसी कारण इस साल एक डेड़ महीने पहले ही admission notification release गया गया है एक डेड़ महीने पहले ही entrance conduct होगा ताकि सही time पे class work start हो सकी यही एक reason है क्योंकि फिर सतमबर में कुछ students के class work start होता था उससे उनका time जाया होता था इसी लिए इस साल एक डेड़ महीने admission process पहले ही start किया गया है अब यहाँ पे बात है examination timing 2020 और 2028 में सिर्फ दो ही session होते थे एक होता था morning and evening session प्रिवेस year 2022 में 3 sessions में exam था इस साल भी chances है कि 3 session में exam होगा 11 a.m. से morning session का examination start होगा afternoon session 1.30 p.m. and evening session 3.20 p.m. अब यहाँ पे बात है examination center अगर हम प्रिवेस year की बात करेंगे प्रिवेस year सिर्फ और सिर्फ examination center जो था वो कश्मीर युनिवर्सिटी में के अपस में था 2020 और 2028 में COVID-19 की वज़ा से examination centers बहुत जगा पे थे पुलवाम में एक था, कुफ़ारा में एक था, बारमुला में एक था, अनंतनाग में एक था, सिर्फ नगर में एक दो जगा examination centers थे बट इस साल मैं आपको information प्रोवाइड करूँगा इसके हवाले से इस साल भी बहुत जगा पे examination centers होंगे क्योंकि प्रीवेस सियर सिर्फ मैं के अपस में examination center था, फिर जो यहाँ पे students को काफी सारे दिक्कादूखा सामना करना पड़ा क्योंकि evening session में 3.20 पिम examination start होता है और 4.30 पिम exam खत्म होता है तो जो दूर दराज एरिया से belong करते हैं, बतलब गुरेज से कुपवारे के दूर दराज एरिया से या कौलगाम साइड से शोपियान साइड से जो बिलाउंग करते हैं, जब उनका 4.30 examination complete होता था, फिर वो सही टाइम पे गार नहीं पोच सकते थे इसी reason की वज़ा से previous year भी कश्मीर युनिवरसिटी होने चाहे, उसी चीज़ को मतिनजर रखते हुए, इस साल कश्मीर युनिवरसिटी ने ये फैसल लिया है admission advisory committee में ये बात भी discuss हुआ है कि इस साल कश्मीर युनिवरसिटी man campus के साथ साथ कश्मीर युनिवरसिटी satellite campus में भी examination center होस होंगे जिसमें कश्मीर युनिवरसिटी south campus जो की फत्यगर अनंतनाग में है कश्मीर युनिवरसिटी नारत campus जो की दलीना बारमला में है उसमें भी एक center होगा और chances है की कौफ़वारा campus में भी एक examination center होगा सो इस साल लगबग दो तीन जगा पे examination centers होंगे कश्मीर युनिवरसिटी man campus की अलवा